Hello बच्चों, आप सभी का स्वागत है Toprankers पे। तो बेटा जैसे आप सभी लोगों को पता है कि 4 तारीख को हमारा सीबीएसई का Physics का पेपर आ चुका है, तो उसके लिए हमने कुछ अच्छी सी स्ट्रेटजी तैयार की है जिससे कि आपको काफी ज्यादा हेल्प हो जाए, आपको एग्जाम को किस तरह से आपकी प्रिपरेशन को डिजाइन करना है, किस तरह से आपको स्मार्ट वर्क करना है, किस तरह से चीजें आपके लिए बहुत ज्यादा इजी हो सकती हैं। इन्हीं सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने तैयार की है स्ट्रेटजी कि आपको एग्जाम की प्रिपरेशन किस तरह से करनी है। इन, इसमें उन सभी बातों का पूरा पूरा हमने डिस्कशन किया है कि कौन से, अ, टॉपिक्स आपके ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, कहाँ से ज़्यादा पोर्शन आ सकता है, कौन सा थ्योरेटिकल ज़्यादा है और किस पे आपको एक चीट कोड की तरह ज़्यादा फोकस करना है ताकि इजीली आपको मार्क्स मिल जाएँ। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले तो हम आपका सिलेबस रिव्यू कर लेते हैं किस किस तरह से आपका दिया हुआ है। तो देखिए बेटा, आपको दिख रहा है स्क्रीन पे जो आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक में पहले जो, अ, तीन चैप्टर्स लिखे हुए हैं, ये आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक के शुरू के दो चैप्टर हैं और थर्ड चैप्टर आपका करंट इलेक्ट्रिसिटी है। इन तीनों चैप्टर से मिला के देखिए आपको दिख रहा है कितने मार्क्स का आना है। यहाँ पर पोर्शन 16 मार्क्स का आपको यहाँ से इन तीन चैप्टर से आपको टोटल कंटेंट आना है। अब यहाँ से देखिए 16 मार्क्स, लेकिन ये जो चैप्टर हैं ये बेटा आगे वाले चैप्टर्स का एक तरह से बेसिक की तरह वर्क करते हैं, क्योंकि चार्ज जो हम चार्ज पढ़ते हैं वही फिर हमें कहीं ना कहीं एटम में भी देखने को मिलता है, न्यूक्लियई में देखने को मिलता है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में भी हमें ये चीजें देखने को मिलती हैं। इसलिए ये जो शुरू के तीन चैप्टर हैं इन्हें थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के हिसाब से इस तरह से प्रिपेयर करना है कि इसमें हमारे जितने भी डाउट हैं वो सारे क्लियर शुरू बार में ही हो जाएं और हम इस टॉपिक की थोड़ी डेप्थ में पहुंच सकें। इसमें से आपको जैसे गॉस लॉ है, कूलम्ब्स लॉ है, उन सभी की एप्लीकेशंस हैं, उन सभी चीजों पर ज्यादा फोकस करना है और आपको छोटी-छोटी प्रॉपर्टीज, इलेक्ट्रिक फील्ड वगैरह इन सभी चीजों को ध्यान में रखना है। अब इसके बाद हम अगर नेक्स्ट देखें तो यहाँ पर 17 नंबर है। शुरू के तीन चैप्टर आपके 16 नंबर के थे, लेकिन ये बुक बन के बाकी के चार चैप्टर आपको दिए हुए हैं 17 नंबर पे, और यहाँ पे ईएमडब्ल्यू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है। लेकिन अगर हम ध्यान दें तो इसमें से जो चैप्टर है मैग्नेटिज्म एंड मैटर, ये काफी ज्यादा मिलता जुलता हमें लगेगा जब हम इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ लेंगे, प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज और उसके बाद कूलम्ब्स लॉ वो सेम टू सेम यहाँ आ जाएगा, गॉस लॉ यहाँ पर आ जाएगा, तो काफी ज्यादा इसके कंपैरिजन में इसके बाद हम जैसे ही इस पे आएंगे ये चीजें हमें थोड़ी इजी लगने लगेंगी। और ये वाली टॉपिक जैसा कि आपने पढ़ा हुआ है साल भर, आपको भी पता है कि इसमें थोड़ा सा हमें फोकस ज्यादा करना पड़ता है, ज्यादा कंसंट्रेट होना पड़ता है, और ये चैप्टर ऐसे हैं ये हमारा कंसंट्रेशन खुद गेन कर लेते हैं थोड़े से इनके कंपेरेटिव। ये बेसिक है तो ये इसकी एप्लीकेशन की तरह है, थोड़ा सा इजी लगता है और इंटरेस्टिंग लगता है। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर।
तो ये देखिए आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव और उसके बाद बेटा ऑप्टिक्स, रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स दोनों मिला के ये सारा पोर्शन आपका आ रहा है 18 मार्क्स में। यहाँ पर देखिए ऑप्टिक्स के डेरिवेशन थोड़े से परेशान करते हैं और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की तो बेसिक प्रॉपर्टीज कुछ हैं, किसकी कितनी वेवलेंथ है उसे उस ऑर्डर में अरेंज करिए, क्या किस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एक पर्टिकुलर वाले की क्या एप्लीकेशन हो सकती है, वो सारी चीजें चीजें हैं। और फिर भी ऑप्टिक्स बाकी की फिजिक्स जो दी हुई है बुक वन और बुक टू से मिला के थोड़ी सी इंडिपेंडेंट फील होती है, लेकिन इसके डेरिवेशन थोड़ा सा हमसे एफर्ट्स मांगते हैं, तो हमने उसके लिए भी प्रिपरेशन करी हुई है कि हम इस टॉपिक पर किस तरह से ध्यान देंगे। इसके बाद आ जाते हैं हम बाकी के जो तीन चैप्टर हैं बेटा, ये तो इस तरह से लगते हैं, मतलब कि अगर बच्चे ने बाकी चीजें भी एक बार के लिए हम बोल सकते हैं स्किप करके रखी हो, इन चीजों पर ध्यान देने में बच्चों को ऐसा लगने लगता है फिजिक्स बहुत इजी है। और इन तीनों चैप्टर को देखिए आप, ये आप केमिस्ट्री में भी पढ़ लेते हैं, डुअल नेचर, एटम्स भी पढ़ लेते हैं और न्यूक्लियई, ये तीनों मिला के 12 नंबर का कंटेंट आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो सिलेबस में थोड़ा सा हमें परेशान कर सकता है ये ऑप्टिक्स के डेरिवेशन, जिसके लिए हमने अलग से ऐसी स्ट्रेटजी प्लान की है कि आपको डेरिवेशन हम अलग से करवाएंगे, काफी अच्छे से करवाएंगे, आपको यहाँ पर किस तरह से ध्यान देना है। और जो बेटा आपका पहला चैप्टर है इलेक्ट्रिक चार्ज और जो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाला चैप्टर है, तो जो आज हम सेशन लेके आएंगे आपका एमसीक्यूज का, तो उसमें इतने सारे इस, इस टाइप के वेरियस टाइप के हमने क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं जिससे कि आपके इलेक्ट्रोस्टेट से रिलेटेड छोटे-छोटे जो पिन पॉइंट रहते हैं, जो कॉन्सेप्ट रहते हैं, वो सारे क्लियर हो जाएं। तो ठीक है बेटा, ये हमारी पूरी की पूरी स्ट्रेटजी है। आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है, जैसे कि आपको यहां पर देखिए आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मैंने अभी डिस्कस किए थे, वही टॉपिक्स आपको फिर से देखने को मिल रहे हैं, जैसे एप्लीकेशन ऑफ गॉस लॉ है आपका, बायोट सेवर्ट लॉ मैग्नेटिज्म में देखने को मिलता है हमारा, हिस्टेरिसिस, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, ये सारे हम ने अलग से निकाले हुए हैं जिन पे हमें थोड़ा सा इस तरह से फोकस करना है कि ये हमें डेरिवेशन के फॉर्म में देखने को मिल सकते हैं, इनसे मिलते जुलते छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हमें केस बेस्ड क्वेश्चन में देखने को मिल सकते हैं। तो ये सारे हमने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कुछ एक निकाल के यहाँ पर अलग से रख लिए हैं, ये हमें बाद में हेल्प करते रहेंगे किस तरह से बेटा कि ये चीजें आपको पता है तो फिर भी ऐसा लगता है कि हमारी फिजिक्स की प्रिपरेशन अप टू मार्क है थोड़ी कुछ। आगे बढ़ते हैं, तो आगे देखिए, अब स्ट्रेटजी तो हमने तैयार कर ली है, लेकिन हमें इसे फॉलो करना है और फॉलो करने में क्या ध्यान रखना है। फिजिक्स इजी नहीं, टफ नहीं है, कोई भी सब्जेक्ट टफ नहीं है, उसको डिसिप्लिन वे में एक तरीके से हम पढ़ाई करें तो सारे काम हो सकते हैं। लेकिन जैसे ही हमारे पास हमारे पास आ जाता है हमारा प्लान कि हमें इसे इसको चीज को फॉलो करना है और इतने में ये हमारा काम हो जाएगा, फिर हमें एक ह्यूमन टेंडेंसी, आलस हमें अपने आप आने लगता है कि अब काम हो ही जाएगा, थोड़ी देर मोबाइल चला लेती हैं, कुछ और चीज में उलझ जाती हैं, तो वो सब काम अभी चार तारीख तक तो बेटा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको कूल रहना है, बिल्कुल शांति के साथ चलना है। जैसे बतख पानी पर तैरते हुए दिखती थी, बिल्कुल आराम आराम से तैर रही है, लेकिन पानी के नीचे वो बहुत तेज तेज कदम चलाती है। इसी तरह से हमें बिल्कुल शांत रहते हुए लेकिन लगातार कंटिन्यूअसली प्रिपरेशन को करना है और हम काफी अच्छा कर लेंगे। ठीक है बेटा, आगे बढ़ते हैं। तो देखो, keep smile on your face, keep smile on your face, ये चीज को ध्यान रखना है। और हम आपके लिए काफी कुछ लेके आ रहे हैं अगले सेशंस में बेटा। आपकी सारी प्रिपरेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है, आप काफी अच्छा कर लेंगे। हम आपके साथ कंटिन्यूअसली जुड़े रहेंगे ट्वेंटी फोर सेवन। आपको जब भी जो डाउट लगे आप हमें मैसेज कर सकते हैं। काफी अच्छे से हम लोग मिलकर इस एग्जाम को अटेम्प्ट करेंगे। ठीक है बेटा, ऑल द बेस्ट।